हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है अपने चैनल में। और जिन लोगों ने अभी तक DOER चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करिए। सिंपली आपको यूट्यूब में लिखना है at the rate doer seven eight six और चैनल वहाँ पे आ जाएगा। उसको आप सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आए वो आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों, हम लोग यहाँ पे लेके आए हैं आपके लिए Gujarat public service commission Gandhinagar की तरफ से druginspector की पोस्ट। टोटल पोस्ट यहाँ पे दोस्तों 32 है। तो चलिए हम इस नोटिफिकेशन को यहाँ पे आपको पढ़ को बताते हैं। Online applications are invited for the post of drug inspector Gujarat drug service class 2 और advertisement नंबर है इसका 55/2023-24 under the Commissionerate of Food and Drug Control Administration, Health and Family Welfare Department, Gujarat State. और दोस्तों मैं ये भी बता दूं कि इसमें जो FRESHERS हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो वेबसाइट है दोस्तों वो आपकी स्क्रीन में दिख रही होगी, मैं इसको आपके कमेंट बॉक्स में भी नोट डाउन करा दूंगा। इसमें tentative date of preliminary test जो है वो दिसंबर में होने हैं आपके, और उसका जो रिज़ल्ट आएगा दोस्तों वो मार्च 2024 में आएगा। टेंटेटिव मंथ ऑफ इंटरव्यू रखा गया है मई 2024 में, और इंटरव्यू के 10 दिन के अंदर ही आपका फाइनल रिज़ल्ट आ जाएगा। Name of post drug inspector class 2 है, टोटल वैकेंसीज 32 है, और फिर डिफरेंट कैटेगरीज़ की यहाँ पे पोस्ट दी गई हैं, वो आप देख लीजिएगा कि आप किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म भर सकते हैं। कुछ दोस्तों यहाँ पे इन्होंने रूल्स बताए हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि जो Candidates हैं E W S, S E B C, S C और एस टी कैटेगरी के, वो जनरल कैटेगरी के अगेंस्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर वहाँ पे सारी एलिजिबिलिटी उनकी जनरल कैटेगरी के थ्रू ही होगी, तो सारे क्राइटेरिया फिर जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही उनका चलेगा। अगर यहाँ पे वुमन Candidates की जो सीट्स हैं तो वहाँ पे अगर नॉन अवेलेबिलिटी होती है तो वहाँ पे मेल Candidates को भी रख सकते हैं वहाँ पे, लेकिन उन्हीं रिजर्व पोस्ट के लिए ही वहाँ पे वो रखे जाएंगे। फिर दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो इसमें मांगा जा रहा है आपका बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए pharmacy में या फार्मास्यूटिकल साइंस में या फिर मेडिसिन में with specialisation in clinical pharmacology या फिर माइक्रोबायोलॉजी में हो और डिग्री इन pharmaD, तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों, इस पर FRESHERS भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस के लिए नहीं कहा गया है। इसके साथ साथ आपके पास बेसिक नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन का, एक जनरल आइडिया होना चाहिए, कहने का मतलब कोई स्पेसिफिक आपका वहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। फिर दोस्तों यहाँ पे जो पे बैंड है वो 39,900 से लेके 1,26,600 है।
According to seventh pay commission. Age जो है वो आपका थर्टी सिक्स ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, फिर भी उसमें रिलैक्सेशन दिया गया है, जैसे कि E W S, S C B C, S C और एस टी मेल Candidates जो कि गुजरात ओरिजिन के, के हैं उनके लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है, subject to maximum forty five years. और वुमेन Candidates जो कि बिलोंगिंग टू अनरिजर्व कैटेगरी उनके लिए फाइव ईयर्स का रिलैक्सेशन है, subject to maximum forty five years. Women candidates belonging to S C B C category of Gujarat origin उनके लिए दस साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। डिसेबल्ड Candidates के लिए भी यहाँ पे दस साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। और डिसेबल्ड कैटेगरी में कौन-कौन सी कैटेगरी है जिसको वहाँ पे ये कंसिडर कर रहे हैं वो यहाँ पे दी हुई है, तो वो चीज़ आप देख लीजिएगा। फिर दोस्तों यहाँ पे इन्होंने बताया है कि कितने Candidates इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाएंगे। अगर चार से ज़्यादा हैं तो तीन गुना Candidates यहाँ पे बुलाए जाएंगे। एक है तो छः, अगर दो पोस्ट हैं तो आठ, तीन है तो दस, और अगर चार या चार से ज़्यादा हैं तो फिर तीन नंबर। तो कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पे क्योंकि थर्टी टू वैकेंसीज़ हैं तो टोटल यहाँ पे three times of number of post यहाँ पे Candidates बुलाए जाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस, तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे कितनी लग रही है, जो जनरल अनरिजर्व कैटेगरी के हैं उनकी hundred plus postal charges as application fees लगेगी, जबकि जो बच्चे belong to reserve category and economically weaker section of unreserved category या फिर एक्स सर्विसमैन है Gujarat State के या फिर फिजिकली डिसेबल्ड Candidates हैं, उनके लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रखी गई है, उनके लिए यहाँ पे फ्री है। While candidates of reserve category of other states have to pay application fees. बल्कि अगर आप दूसरे स्टेट से हैं, Gujarat State से नहीं है, तो आपको फ़ीस देनी पड़ेगी और फीस का अमाउंट सेम रहेगा, hundred plus applicable postal charges. यहाँ पे आपकी स्क्रीन में दिख रहा है, आप इस साइट में जाके इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। H double T P S slash G P S C dot Gujarat dot G O V dot in, यहाँ पे आप जाके इसकी नोटिफिकेशन की डिटेल भी भर सकते हैं और यहाँ पे इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद मैंने आपको डेट्स वगैरह बताई दी है कि आपका कब टेंटेटिव एग्जामिनेशन होगा, कब आपका रिजल्ट आएगा, तो सारी चीज़ें आप खुद भी एक बार जाके अच्छे से पढ़ें और इस फॉर्म को जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दें। Thank you, take care, bye.